हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? आशा करती हूँ सब कुशल होंगे। आइए आज आपका अध्याय सांख्यिकी के अंतर्गत हम चर्चा करेंगे संचयी बारंबारता बंटन का आलेखीय निरूपण की। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि चित्र अक्षरों से अधिक एवं अच्छी भाषा बोलते हैं। एक आलेखीय निरूपण हमें एक ही दृष्टि में उनसे संबंधित आंकड़ों को समझाने में सहायक सिद्ध होता है। कक्षा 9 में हमने दिए हुए आंकड़ों को दंड आलेखों, आयत चित्रों और बारंबारता बहुभुजों की सहायता से निरूपित किया था। आइए अब एक संचयी बारंबारता बंटन को आलेखीय रूप से निरूपित करें। इसमें निरूपित करने के पश्चात हम माध्यिक ज्ञात करेंगे। उसकी विधि समझ लीजिए, फिर हम प्रश्न हल करेंगे। माध्यिक ज्ञात करने की विधि। Y अक्ष पर n बटा दो की स्थिति ज्ञात करें, फिर इस बिंदु से होकर x अक्ष के समांतर एक रेखा खींचिए जो वक्र को एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है। इस बिंदु से x अक्ष पर लंब डालिए। X अक्ष और इस लंब के प्रतिच्छेद बिंदु से हम माध्यिक निर्धारित कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, एक और विधि है माध्यिक ज्ञात करने की एक अन्य विधि। एक ही अक्षों पर दोनों प्रकार के, यानी से कम प्रकार के और से अधिक प्रकार के तोरण खींचिए। दोनों तोरण एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करते हैं। इस बिंदु से हम क्षैतिज अक्ष यानी एक्स एक्सिस पर लंब खींचते हैं। यह लंब एक्स एक्सिस को जहां काटता है वही आंकड़ों का माध्यिक है। ठीक है बच्चों, आइए अगला प्रश्न देखें। आपकी प्रश्नावली 14.4 का पहला प्रश्न, निम्नलिखित बंटन किसी फैक्ट्री के 50 श्रमिकों की दैनिक आय दर्शाता है। देखिए इसको पहले समझ लेते हैं। दैनिक आय रुपयों में दी गई है और उनके सामने श्रमिकों की संख्या दी गई है। 100 रुपये से 120 रुपये के बीच में श्रमिकों की संख्या 12 है और जिन्हें 120 से 140 के बीच में आय है जिनकी, उतने श्रमिकों की संख्या 14 है। इसी प्रकार 140 से 160 रुपये के बीच में जिनकी दैनिक आय है उन श्रमिकों की संख्या 8 है। इसी प्रकार 160 से 180 रुपये जिनकी दैनिक आय है उन श्रमिकों की संख्या 6 है और 180 से 200 रुपये के बीच में जिनकी दैनिक आय है ऐसे श्रमिकों की संख्या 10 है। ठीक है, उपरोक्त बंटन को एक कम प्रकार के कम प्रकार के संचयी बारंबारता बंटन में बदलिए और उसका तोरण खींचिए। आप देखिए उपरोक्त बंटन को एक कम प्रकार के संचयी बारंबारता में बंटन में हम कैसे लिखेंगे। इसमें आगे देखते हैं। यहाँ देखिए दैनिक आय रुपए में और संचयी बारंबारता हमने यहाँ दर्शाई है। देखिए यहाँ पे हमने 120 से कम कितने हुए 12 और 140 से कम में वो भी आ जाएंगे जो 120 वाले हैं, मतलब 12। 12 प्लस 14 कितने हो गए 26। अब 160 से कम उसमें हम इन 26 को भी ले लेंगे। 26 और 8 कितना हो गया 34। इसी प्रकार 180 से कम वाले जो हैं श्रमिक 34 प्लस 6 कितने हो गए 40 और 200 से कम वाले 40 प्लस 10 हो गए 50। ठीक है, बारंबारता बंटन की ऊपरी सीमा को हम x अक्ष पर तथा बारंबारता को y अक्ष पर लेकर इनका तोरण निम्न बिंदुओं को जोड़कर यानी मिलाकर बनाएंगे। बिंदु देखिए 120 और 12, ये देखिए ये पहला बिंदु हुआ। 140 और 26 ये दूसरा बिंदु हुआ। 160 और 34 तीसरा बिंदु। 180 और 40 ये हमारा चौथा बिंदु है और इसी प्रकार 200 और 50। ठीक है, आइए हम इसका तोरण देखते हैं। यहाँ पे हम लिखते हैं संचयी बारंबारता, ये हम y अक्ष पर दर्शा रहे हैं और यहाँ पे है दैनिक आय जिसको हम x अक्ष पर दर्शा रहे हैं। यहाँ पे देखिए 120, ये ऊपरी सीमा 120, 140, 160, 180, 200, 220, इस प्रकार x अक्ष पर हमने लगाया और y अक्ष पर हमने 5 के अंतराल में 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, हमें 50 तक चाहिए तो हमने 50 तक मार्क कर लिया। अब हमने पहला हमारा बिंदु क्या था 120 12, ये देखिए 120 और यहाँ 12, तो ये बिंदु हमें मिला।
अब अगला है 140 और 26, 140 और ये 26। इसी प्रकार तीसरा था 160 और 34, चौथा 180 और 40, इसी प्रकार 200 और 50। अब हम इन बिंदुओं को अपने हाथों से ऐसे मिलाएंगे, जिसको हम कहते हैं फ्री हैंड कर्व, इस प्रकार से। तो ये हमारा संचयी बारंबारता और दैनिक आय के बीच में जो हमने ऊपरी सीमा ली थी उनके बीच में इस तोरण को बनाया। ठीक है बच्चों, समझ में आया? आइए अगला प्रश्न करते हैं। किसी कक्षा के 35 विद्यार्थियों की मेडिकल जांच के समय उनके भार निम्नलिखित रूप में रिकॉर्ड किए गए। देखिए यहाँ हमारे लिए पहले से ही ये भार कम में दिए गए हैं, किलोग्राम में। 38 से कम विद्यार्थियों की संख्या है शून्य, चालीस से कम विद्यार्थियों की संख्या है तीन, बयालीस से कम यानी बयालीस किलोग्राम से कम विद्यार्थियों की संख्या है पाँच और चवालीस से कम विद्यार्थियों की संख्या है नौ, छियालीस से कम विद्यार्थियों की संख्या है चौदह, अड़तालीस से कम विद्यार्थियों की संख्या है अट्ठाईस, इसी प्रकार पचास से कम विद्यार्थियों की संख्या है बत्तीस और बावन से कम विद्यार्थियों की संख्या है पैंतीस। ठीक है, उपरोक्त आंकड़ों के लिए कम प्रकार का तोरण खींचिए, इसके बाद माध्यिक भार भी ज्ञात कीजिए। ठीक है, करते हैं। चलिए यहाँ पर देखिए, ये हमारे पास संचयी बारंबारता बंटन दे रखा है, तो इससे हम अपने बिंदु निर्धारित कर लेते हैं। अड़तीस, शून्य, चालीस, तीन और ये आ गया बयालीस, पाँच, चवालीस, नौ, छियालीस, चौदह, अड़तालीस, अट्ठाईस, पचास, बत्तीस और यहाँ पे है हमारे पास बावन और पैंतीस। ठीक है, आइए देखो अब हम ग्राफ में इसको कैसे बनाते हैं। ये देखिए, ये हमारे बिंदु हैं यहाँ पर और हम इनका जब माध्यिक निकालेंगे। कैसे निकालेंगे? हमारे पास बारंबारता बंटन की ऊपरी सीमा को हम एक्स अक्ष पर तथा बारंबारता को वाई अक्ष पर लेकर इनका तोरण बनाएंगे निम्न बिंदुओं को लेकर के। अभी हमने बिंदु नोट किए थे। यहाँ n कितना है हमारे पास? 35। तो माध्यिक निकालने की विधि ये है कि n बटा दो कितने हुआ? सत्रह दशमलव पाँच। इस तोरण पर एक बिंदु A इस प्रकार लें जिसका y निर्देशांक सत्रह दशमलव पाँच हो। इस बिंदु का x निर्देशांक छियालीस दशमलव पाँच है, इसलिए इस बंटन की माध्यिका छियालीस दशमलव पाँच है। आइए देखते हैं ग्राफ में। ये देखिए, यहाँ पर हमारी है संचयी बारंबारता, जिसको हम हमेशा y अक्ष पर दर्शाते हैं। ठीक है, यहाँ पे हमारे पास ये भार है जिसमें ऊपरी सीमा हमने ली है किलोग्राम में। यहाँ देखिए, हमारा पहला बिंदु है अड़तीस और शून्य, दूसरा बिंदु है चालीस तीन, तीसरा बिंदु है बयालीस और पाँच, देखिए बयालीस और पाँच, और चवालीस और नौ। यहाँ देखिए दस से एक कम होगा नौ, और यहाँ पे छियालीस और ये है आपका चौदह। ठीक है, और ये अड़तालीस और अट्ठाईस। इसी प्रकार पचास के लिए यहाँ पे है बत्तीस और आखिरी बिंदु हमारा है बावन और पैंतीस। ये देखिए, अब इन बिंदुओं को हम फ्री हैंड से ऐसे वक्र बनाएंगे इस प्रकार। ठीक है, अब हमें कहा गया है कि तोरण बनाने के बाद आप इसका माध्यिक ज्ञात करें। तो हमने आपको बताया था हम n बटा दो निकालते हैं। यहाँ पे n पैंतीस है, पैंतीस बटा दो कितना हुआ? सत्रह दशमलव पाँच। तो देखिए सत्रह दशमलव पाँच यहाँ पे होगा। यहाँ से हमने एक्स एक्सिस के समांतर यहाँ पे एक रेखा खींची जो इस तोरण को यहाँ पर प्रतिच्छेद करती है। वहाँ से हम एक लंब गिराएंगे जो एक्स अक्ष पे जाकर के मिलेगा और हमें यहाँ पे माध्यिक मिलेगा छियालीस दशमलव पाँच। इस तरीके से हम माध्यिक ज्ञात कर सकते हैं।
समझ में आया बच्चों? पहले हमने संचयी बारंबारता और ये इन बिंदुओं को जोड़ करके तोरण बनाया, फिर हमने n बटा दो यहाँ पे बिंदु निर्धारित किया सत्रह दशमलव पाँच, वहाँ से हमने x अक्ष के समांतर एक रेखा खींची, जो रेखा ये जहाँ रेखा जाकर के तोरण से टकराती है यानी प्रतिच्छेद करती है, वहाँ से हमने एक लंब खींचा। ये लंब जिस बिंदु पे जाकर छुएगा, प्रतिच्छेद करेगा, वो हमारी माध्यक होगी। छियालीस दशमलव पाँच यहाँ पर है, तो इसकी आ, इसका मान हुआ, माध्यक का मान हुआ छियालीस दशमलव पाँच। समझ में आया बच्चों? चलिए अगला प्रश्न करें। निम्नलिखित सारणी किसी गांव के सौ फार्मों में हुआ प्रति हेक्टेयर गेहूं का उत्पादन दर्शाते हैं। यहाँ देखिए आपके पास उत्पादन है एक सारणी में किलोग्राम पर हेक्टेयर और फार्मों की संख्या उनके सामने दर्शाई गई है। 50 से 55 में दो फार्मों दो फार्म हैं और 55 से 60 आठ हैं। इसी प्रकार उत्पादन जिसका 60 और 65 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर है, ऐसे फार्म 12 हैं। इसी प्रकार 65 से 70 जिनका उत्पादन किलोग्राम पर हेक्टेयर है उनकी संख्या 24 है। 70 और 75 के बीच में जिनका उत्पादन है उनकी संख्या है 38। इसी प्रकार 75 और 80 जिनका किलोग्राम पर हेक्टेयर उत्पादन है उन फार्मों की संख्या है 16। ठीक है, इस बंटन को अधिक प्रकार के, ठीक है, अभी तक हमने कम प्रकार के बनाए थे, अधिक प्रकार के बंटन में बदलिए और फिर उसका तोरण खींचिए। ठीक है बच्चों, आइए अब हम इसको अधिक प्रकार के संचयी बारंबारता बंटन में लिखते हैं। ये देखिए उत्पादन किलोग्राम पर हेक्टेयर और यहाँ पे संचयी बारंबारता। यहाँ हमने क्या किया, 50 से बराबर या अधिक, है ना, यहाँ हमने निचली सीमा ली है, मतलब लोअर लिमिट जिसको कहते हैं, 50 के बराबर या अधिक, उसमें सभी आ गए यानी 100। और 55 के बराबर या अधिक तो उसमें हम दो घटा देंगे, 100 माइनस दो ये हो गया अट्ठानवे। इसी प्रकार 60 से बराबर या अधिक, यहाँ पे अट्ठानवे माइनस साठ हो जाएगा नब्बे, और पैंसठ के बराबर या अधिक, इसमें नब्बे में से बारह घटा देंगे हो जाएगा अठहत्तर। सत्तर के बराबर या अधिक तो अठहत्तर में से चौबीस घटा देंगे ये हो गया चौवन, और पिचहत्तर के बराबर या अधिक ये हो जाएगा चौवन माइनस अड़तीस यानी सोलह। ठीक है, बारंबारता बंटन की निम्न सीमा को, एक्स अक्ष पर तथा बारंबारता को वाई अक्ष पर लेकर इसका तोरण निम्न बिंदुओं को जोड़कर हम बनाएंगे। देखिए यहाँ पे हमारे बिंदु हो जाएंगे 50 और 100, यहाँ देख लीजिए 50 और 100, 55 और 98, 60 और 90, देखिए 60 और 90, इसी प्रकार 65 और 78, 70 और 54 और ये हो गया 75 और 16। ठीक है, आइए इसका तोरण देखें। ये देखिए यहाँ पे हमारे पास है संचयी बारंबारता जो हमने y अक्ष पर दर्शाई है और यहाँ पे है उत्पादन। ठीक है, यहाँ पे हमने 50 और 100, पहला देखिए 50 है और ये 100, यहाँ पे 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80 करके हमने 5-5 की अंतराल में इस तरीके से बिंदु ले लिए हैं। और यहाँ पे हमने लिया है 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100। ठीक है, तो पहला हमारा बिंदु होगा 50 और 100, फिर है 55 के लिए 98 और 60 के लिए है 90 और 65 के लिए हमारे पास है 78। इसी प्रकार 70 के लिए हमारा बिंदु क्या था, 70 और 54 और 75 16। अब हम इन बिंदुओं को फ्री हैंड से जोड़ देंगे इस प्रकार। ठीक है, ये हमारा तोरण हो गया। ठीक है बच्चों, आशा करती हूँ समझ में आ गया होगा। ये हमारी एक्स अक्ष था। ठीक है, अब अगर हमें इसमें माध्यिक निकालना होगा तो हम क्या करेंगे, 100 बटा दो कितना होगा, 50। यहाँ से हम एक रेखा खींचेंगे जो इस तोरण पे जाकर के यहाँ प्रतिच्छेद करेगी। यहाँ से अगर हम लंब खींचते हैं तो हमारे पास ये माध्यिक हम निकाल पाएंगे। ठीक है बच्चों, आइए आगे प्रश्न करते हैं। प्रश्न चार, एक निश्चित परीक्षा में 100 में तिरानवे विद्यार्थियों द्वारा प्राप्त अंकों का समूहित बारंबारता बंटन इस प्रकार है। इन आंकड़ों के से कम प्रकार के और से अधिक प्रकार के तोरण खींचिए एवं माध्यिक ज्ञात कीजिए। ये बहुत ही प्यारा है, देखिएगा हम एक ही ग्राफ में दोनों प्रकार के तोरण बनाएंगे और फिर हम माध्यिक ज्ञात करेंगे। हमारे पास प्राप्तांक हैं शून्य से दस, इसमें विद्यार्थियों की संख्या है पाँच।
10 और 20 के बीच में विद्यार्थियों की संख्या है तीन, 20 और 30 के बीच में विद्यार्थियों की संख्या है चार, 30 और 40 अंक प्राप्त करने वालों की संख्या है तीन, ऐसे ही 40 और 50 के बीच में अंक प्राप्त करने वालों की विद्यार्थियों की संख्या है तीन, 50 से 60 के बीच में चार विद्यार्थी हैं, 60 और 70 के बीच में सात विद्यार्थी हैं, 70 और 80 के बीच में नौ हैं और 80 और 90 के बीच में सात हैं और 90 और 100 के बीच में आठ हैं। ठीक है, अब देखिए हम इनकी सारणी बनाते हैं। यहाँ देखिए कम प्रकार का संचयी बारंबारता बंटन कैसे बनाएंगे? प्राप्तांक 10 से कम कितने विद्यार्थी थे? विद्यार्थियों की संख्या हमने संचयी बारंबारता यहाँ पे दर्शाई है। 10 से कम कुल पाँच थे। अब देखिए 20 से कम, इसमें 20 से कम का मतलब क्या हुआ? उसमें तीन हैं, लेकिन शायद जिनको 10 से कम आए हैं वो भी 20 से कम में आ जाएंगे। पाँच प्लस तीन कितने हो जाएंगे? आठ। 30 से कम में ये आठ भी आ जाएंगे चार के साथ, तो हो जाएंगे हमारे पास कुल 12। इस प्रकार 40 से कम 12 प्लस तीन हो गए 15। इसी प्रकार 50 से कम 15 और तीन हो गए 18 और 60 से कम 18 और 4 ये हो गए 22। इसी प्रकार 70 से कम में 22 और 7 29 और 80 से कम में 29 और 9 38 और 90 से कम हो गए 38 और 7 45 और 100 से कम में सारे आ जाएंगे कितने? 45 प्लस 8 कितने हो गए? तिरपन। ठीक है बच्चों, अब हमारे पास ये देखिए बिंदु हमारे क्या होंगे यहाँ पे, यहाँ लिख लेते हैं 10 5 और दूसरा होगा 20 8, तीसरा बिंदु हमारे पास होगा 30 12, 40 15, फिर है 50 18, अगला है 60 22, फिर है 70 29 और 80 38, 90 के लिए 45 और 100 के लिए तिरपन। ठीक है, आइए अब इसका तोरण देख लें।
ये देखिए, यहाँ पर ऊपरी सीमाएं एक्स अक्ष पर दर्शाई गई हैं, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 और 100। इसी प्रकार संचयी बारंबारता बराबर दूरी पे 10, 20, 30, 40, 50, 60 ऐसे हमने दर्शाई है। और यहाँ पर हमने बिंदु ले लिए, पहला बिंदु है, ये दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां और ये नौवां और ये हो गया आपका दसवां। ठीक है, इसको हम फ्री हैंड से ऐसे जोड़ देंगे तो हमारा तोरण तैयार हो जाएगा। इसको हम कहते हैं से कम प्रकार की तोरण। हमने एक्स अक्ष पर ऊपरी सीमाएं दिखाई हैं और वाई अक्ष पर संचयी बारंबारता। ठीक है, इससे हमने से कम प्रकार की तोरण इस प्रकार बनाई। अब हम इन्हीं आंकड़ों से अधिक प्रकार की तोरण बनाना सीखते हैं। चलिए यहाँ पे देखिए, अधिक प्रकार का पहले हम संचयी बारंबारता बंटन देख लेते हैं। यहाँ पर प्राप्तांक और दूसरे में विद्यार्थियों की संख्या हमने दर्शाई है, जिसको हम संचयी बारंबारता कहते हैं। यहाँ पे देखिए अंतर, शून्य से अधिक या उसके बराबर, वहाँ पे हमने कम लिया था, यहाँ शून्य से अधिक या उसके बराबर, तो उसमें कुल कितने थे, तिरपन। और दस से अधिक या उसके बराबर, यहाँ इसमें से हम पाँच घटा देंगे तो ये अड़तालीस रह जाएंगे। बीस से अधिक या उसके बराबर, अड़तालीस में से तीन घटा देंगे पैंतालीस हो जाएंगे। तीस से अधिक या उसके बराबर, पैंतालीस में से चार घटा देंगे, ये हो गया इकतालीस। चालीस से अधिक या उसके बराबर, इसमें से तीन घटा देंगे अड़तीस। और पचास से अधिक या उसके बराबर, अड़तीस माइनस तीन हो गए पैंतीस। इसी प्रकार साठ से अधिक या उसके बराबर, पैंतीस माइनस चार ये हो गए इकतीस। और सत्तर से अधिक या उसके बराबर, इकतीस माइनस सात हो गए चौबीस। अस्सी से अधिक या उसके बराबर, चौबीस माइनस नौ बराबर है पंद्रह। नब्बे से अधिक या उसके बराबर, पंद्रह माइनस सात बराबर है आठ। ठीक है, तो उपरोक्त सारणी या बंटन अधिक प्रकार का संचयी बारंबारता बंटन कहलाता है। ठीक है, और यहाँ शून्य, दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे, ये संगत वर्ग अंतरालों की निम्न सीमाएं हैं। ठीक है, यहाँ पे आपके बिंदु क्या होंगे, यहाँ पे शून्य और तिरपन, दूसरा बिंदु होगा दस, अड़तालीस, तीसरा है बीस, पैंतालीस, फिर है तीस, इकतालीस, चालीस, अड़तीस और फिर है हमारे पास पचास, पैंतीस, साठ, इकतीस, सत्तर, चौबीस, अस्सी, पंद्रह, नब्बे के लिए आठ। ठीक है, इन बिंदुओं को हम दर्शा करके और इसका तोरण बनाएंगे। देखिए कैसे, ये देखिए यहाँ पर हमने एक्स अक्ष पर निम्न सीमाएं दर्शाई हैं बराबर अंतराल से 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90। ठीक है, और वाई अक्ष पर संचयी बारंबारता हमने 10, 20, 30, 40, 50 और 60 अंतराल पर बराबर अंतराल पर मार्क कर लिया है और इसमें हमने ये बिंदु यहाँ पे ले लिए हैं। फिर इन बिंदुओं को हम अपने हाथों की सहायता से ऐसे जोड़कर एक तोरण बनाते हैं। बिल्कुल फ्री हैंड कर्व जिसको कहते हैं, इससे से अधिक प्रकार का तोरण हमारा तैयार हो गया है। ठीक है बच्चों, समझ में आया? अब आगे देखते हैं हम इन दोनों तोरणों की मदद से माध्यक कैसे निकालते हैं। ठीक है, ये देखिए, इसमें हमने दोनों दोनों तोरण एक ही में बना दिए और यहाँ पे देखिए, यहाँ पर हमारे पास ये आ गया।
Y अक्ष पर n बटा दो बराबर तिरपन बटा दो यानी छब्बीस दशमलव पाँच बिंदु से x अक्ष के समांतर एक रेखा खींचिए जो उपरोक्त वक्र को एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है। इस बिंदु से x अक्ष पर लंब डालिए। X अक्ष और इस लंब के प्रतिच्छेद बिंदु से ही माध्यक निर्धारित हो जाता है।
है ना, कितना है यहाँ पे माध्यक?
सड़सठ दशमलव चार। ठीक है, आगे चलते हैं। अब आपके लिए गृह कार्य के लिए कुछ प्रश्न हैं। पहला प्रश्न, किसी मोहल्ले के एक शॉपिंग कॉम्प्लेक्स की 30 दुकानों द्वारा अर्जित किए गए वार्षिक लाभों से निम्नलिखित बारंबारता बंटन प्राप्त होता है। लाभ लाख रुपए में दे रखा है और दुकानों की संख्या उनके सामने दर्शाई हुई है। पाँच से अधिक या उसके बराबर तीस, दस से अधिक या उसके बराबर अट्ठाईस, पंद्रह से अधिक या उसके बराबर सोलह दुकानें हैं, बीस से अधिक या उसके बराबर चौदह और पच्चीस से अधिक या उसके बराबर दस हैं, तीस से अधिक या उसके बराबर सात हैं, पैंतीस से अधिक या उसके बराबर दुकानों की संख्या तीन है। तो हमें इस बारंबारता बंटन का तोरण बनाना है। देखिए यहाँ पर उपरोक्त आंकड़ों के लिए एक ही अक्षों पर दोनों तोरण खींचने हैं। इसके बाद माध्यिक लाभ ज्ञात करना है। यहाँ पे दूसरा प्रश्न है, छियानवे बच्चों की लंबाइयाँ यानी ऊंचाइयाँ सेंटीमीटर का बंटन नीचे दिया गया है। देखिए लंबाई सेंटीमीटर में है और उनके सामने बच्चों की संख्या दर्शाई हुई है, है ना। ये आपको इसकी मदद से, इन आंकड़ों की मदद से हमें तोरण तैयार करना है। यहाँ पे देखिए इन आंकड़ों के लिए से कम प्रकार की संचयी बारंबारता वक्र खींचिए और इसका बच्चों की माध्यिक लंबाई ज्ञात करने में प्रयोग कीजिए। ठीक है बच्चों। तीसरा प्रश्न, किसी शहर में एक वर्षा के सड़सठ दिन की वर्षा का रिकॉर्ड नीचे सारणी में दिया गया है। वर्षा सेंटीमीटर में है और दिनों की संख्या उनके सामने दर्शाई हुई है। ठीक है, शून्य से दस बाईस, दस से बीस सेंटीमीटर के बीच में संख्या है दिनों की दस और बीस से तीस सेंटीमीटर के सामने दिनों की संख्या है आठ। इसी प्रकार तीस और चालीस के सामने पंद्रह, चालीस से पचास के पाँच और पचास से साठ के सामने छः। से कम प्रकार और से अधिक प्रकार के तोरणों का प्रयोग करके माध्यिक वर्षा परिकलित कीजिए। ठीक है बच्चों, आइए अब सारांश देख लेते हैं। संचयी बारंबारता बंटनों को आलेखीय रूप से संचयी बारंबारता वक्रों या से कम प्रकार के या से अधिक प्रकार के तोरण द्वारा निरूपण हमने करना सीखा और वर्गीकृत आंकड़ों का माध्यक इनके दोनों प्रकार के तोरणों के प्रतिच्छेद बिंदु से क्षैतिज अक्ष पर लंब डालकर लंब और क्षैतिज अक्ष के प्रतिच्छेद बिंदु के संगत मान से प्राप्त हो जाता है। हमने ये भी सीखा। ठीक है, आशा करती हूँ बच्चों आपको आज का सेशन समझ में आया होगा। अभ्यास कीजिएगा। धन्यवाद।